हेलो दोस्तों, अब आज हम कवर कर रहे हैं reproductive health. ये NCERT बुक्स का चौथा नंबर का चैप्टर है, फोर्थ नंबर का चैप्टर है। और ये हमारा एक प्यारा सा चैनल NCERT Booster. और इस reproductive health को line to line NCERT hundred percent cover किया है। और इस लाइन टू लाइन के अंदर जो नोट्स दिखाए हैं वो एकदम इजी और सरल तरीके से आपको समझाया गया है। और इस नोट्स के अंदर आपको हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि आपको इस चैप्टर को देखने के बाद, इस वीडियो को देखने के बाद हंड्रेड परसेंट आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे, नो सिंगल डाउट रहेगा। इस फालतू की भाषणबाजी को स्टॉप करते हुए और हम चैप्टर की करते हैं स्टार्टिंग। और इस चैप्टर के जो नोट्स होंगे जो टेलीग्राम पर मिलेंगे, जिसकी लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी होगी, वहां से जाके लिंक पर क्लिक करके आप टेलीग्राम से जुड़ जाइए और वहां पे आपको नोट्स मिल जाएंगे। आप वहां से आराम से अपने हिसाब से जो भी कुछ करना चाहते हैं वो करिए। और हम इस चैप्टर की करते हैं स्टार्ट। हेलो दोस्तों, अब हम इसमें सबसे पहले इस चैप्टर में देखते हैं reproductive health होता क्या है। इस reproductive health को बोलते हैं फिजिकली, इमोशनली और सोशली और बिहेवियरली एकदम वेल बीइंग, मतलब अच्छा होना चाहिए, फिजिकली अच्छा होना चाहिए, इमोशनली, सोशली और बिहेवियरली। जिसके बाद इसके अंदर एक टर्म दी है W H O. W H O का मतलब वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। जितनी भी प्रॉब्लम है ये वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के अंडर आती है reproductive health की। इसका जो सेंटर है डब्ल्यू एच ओ का वो जेनेवा के अंदर है। हाँ, जेनेवा के अंदर है। और इसके अंदर जो नेक्स्ट पॉइंट दिया है NCERT ने कवर किया है, फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम। इस फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम इंडिया के अंदर 1951 के अंदर ये आया था और ये एक तरह से नेशनल लेवल का प्रोग्राम है। एक फुल फॉर्म होती है reproductive child health care, R C H का मतलब reproductive and child health care. और इसके बाद एक कंसेप्ट होता है अमाइनोसेंटेसिस। इस वर्ड का मतलब होता है कि हम फीमेल फीटिसाइड्स की चेकअप करा लेते हैं, मतलब कि बच्चे का सेक्स डिटर्मिनेशन करा लेते हैं।
<clears throat> उस अम्नियोटिक फ्लूइड को एनालिसिस करके जो आज लेटेस्ट में ये बैन कर दिया गया है, इस अमाइनोसेंटेसिस प्रोसेस को बैन कर दिया गया, क्लियर। और M M R, M M R का मतलब होता है मैटरनल मोर्टेलिटी रेट और I am R का मतलब होता है इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट, क्लियर हो गया। इसके बाद, इसके बाद NCERT ने कुछ डाटा कवर किए हैं, जैसे वर्ल्ड पॉपुलेशन डे, ये 11 जुलाई को होता है, ये थोड़ा मैंने एक्स्ट्रा लिख दिया है। और कुछ सेंसस, सेंसस मतलब कुछ जनगणना, जो फर्स्ट जनगणना हुई थी 1872 के अंदर, लास्ट जनगणना हुई थी 2011 के अंदर। उसके अंदर वर्ल्ड पॉपुलेशन बताई गई 1900 में 2 बिलियन, 2000 में 6 बिलियन, 2011 के अंदर 7.2 बिलियन। और इंडिया की उस टाइम जो पॉपुलेशन थी इंडिपेंडेंस के टाइम 350 मिलियन, 2000 के अंदर 1 बिलियन और जिसके बाद 2011 के अंदर आ गया 1.2 बिलियन। इन चीज़ों को देखते हुए हम बोल सकते हैं कि 2011 इंडिया और 2011 वर्ल्ड 1.2 से 7.2, मतलब कि एक तरह से 6 टाइम्स दिख रहा है ना वर्ल्ड, 6 टाइम्स। कहने का मतलब जो रेशियो ऑफ वर्ल्ड कह सकते हैं कि वन बाई सिक्स पर इंडियन मैन, वर्ल्ड का 6 आदमी में से जो 6 ह्यूमन में से जो मेन में से एक बंदा इंडिया का होगा। कहने का मतलब वर्ल्ड का 6 जो व्यक्ति हैं जो खड़े किए हैं उनमें से एक बंदा इंडिया का होगा। और जो 2011 में जो एक तरह से हम बोल सकते हैं कि जो इनकी इंक्रीजिंग रेट है 1.7%, मतलब लेस देन 2%। क्लियर हुआ। इसके बाद कुछ हमको बताया गया है कि कुछ इस वर्ल्ड पॉपुलेशन एक्सप्लोशन को जो कंट्रोल करने के लिए, मतलब कि जो बढ़ती हुई जनसंख्या को रोकने के लिए कुछ हमने कंट्रासेप्टिव मेथड जैसे बर्थ कंट्रोल, इसके अंदर नेचुरल मेथड होती है, बैरियर मेथड, आईयूडीज और सर्जिकल, ओरल कंट्रासेप्टिव, इंजेक्टेबल और इम्प्लांट्स। इसके अंदर हम एक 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 मेथड को एक्सप्लेन करते चलेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे नेचुरल मेथड की। क्लियर। इस नेचुरल मेथड के अंदर सबसे पहले इस नेचुरल मेथड के अंदर हमने लिया है पीरियडिक अब्स्टिनेंस, पीरियडिक अब्स्टिनेंस, ठीक है। इस पीरियडिक अब्स्टिनेंस का मतलब होता है कि नाम से ही पता लग रहा है कि कुछ पीरियड्स, मतलब कि avoid coitus from ten to seventy day of menstrual cycle. Menstrual cycle के 10 से लेके 17 दिन, 10वां दिन से लेके 17वें दिन के बीच में अवॉइड कोइटस, कोइटस को अवॉइड करो। और जिसके बाद में सेकंड है विड्रावल कोइटस इंटरप्शन। विड्रा मतलब कि रिमूवल ऑफ किसको? पेनिस को रिमूव कर दो just before ejaculation of ejaculation से जस्ट बिफोर उसको पेनिस को विड्रा कर दो। क्लियर? जिसके बाद में लैक्टेशनल अमनोरिया। लैक्टेशनल अमनोरिया का मतलब ये होता है कि जब जब जैसे ही मतलब कि लेडीज जैसे बर्थ कर देती, मतलब जैसे बच्चे का जन्म हो जाता है, तो जो लैक्टेशन पीरियड होता है, मतलब कि इंटेंस लैक्टेशनल, मतलब कि बेबी को मिल्क सकिंग आउट, जो भी मिल्क देती है मदर, उसी टाइम में जो प्रोलैक्टिन हार्मोन होता है वो इंक्रीज होता है। और ये प्रोलैक्टिन क्या करता है, जीएनआरएच पे नेगेटिव इफेक्ट डालता है। इसकी वजह से एलएच और एफएसएच नहीं निकल पाते हैं, इसकी वजह से ओवुलेशन प्रोसेस का स्टॉपेज हो जाता है। तो हम कह सकते हैं लैक्टेशन अमनोरिया से ओवुलेशन स्टॉप हुआ तो हमारा एक तरह से जो भी मेंस्ट्रुअल साइकिल का जो प्रोसेस है उसको मतलब इम्पेक्ट होता है। क्लियर हो गया? तो मतलब ओवुलेशन प्रोसेस नहीं होगी तो हमारा ना तो फर्टिलाइजेशन वगैरह ना जाइगोट वगैरह का फॉर्मेशन नहीं हो पाएगा। इसके बाद कुछ मेथड होते हैं बैरियर मेथड। बैरियर मेथड में जिसमें इसके अंदर होता है कंडम, जिसके बाद डायफ्रागम, सर्वाइकल कैप्स और वॉलेट्स। इस जो इसको बोलते हैं निरोध, इसका दूसरा नाम है कंडम का, जिसको बोलते हैं निरोध। ये मेल और फीमेल दोनों दोनों के लिए ही मिलता है। और इसको जो बना होता है थिन लेटेक्स रबर शीट का बना होता है और इसको एक बार यूज करके डिस्पोजल कर दिया जाता है, एक ही बार यूज होता है। जबकि डायफ्रागम, सर्वाइकल कैप्स और वॉलेट्स ये एक तरह से फीमेल के लिए और ये रीयूजेबल होते हैं, मतलब रीयूजेबल वापस से यूज कर सकते हैं इसको एक बार यूज करके। तीसरी मेथड में आईयूडीज आती हैं। कौन सी आईयूडीज? ये एक तरह से मोस्ट वाइडली एक्सेप्टेड मेथड होती है और इसके अंदर आईयूडीज के अंदर हमने लिया गया है कि एक तो नॉन मेडिकेटेड, कौन सी? नॉन मेडिक नॉन मेडिकेटेड मतलब कि इसका एग्जाम्पल है लिप्स लूप। ये नॉन मेडिकेटेड आईयूडीज ये क्या काम करती है, इसका फंक्शन है इंक्रीजिंग फेगोसाइटोसिस ऑफ स्पर्म, मतलब कि स्पर्म का भक्षण कर लेना, खा जाना। कॉपर रिलीजिंग का example copper T, copper seven, Multiload three seventy five, जो क्या करती है सप्रेस स्पर्म मोटिलिटी, मोटिलिटी को, स्पर्म की जो मोटिलिटी है उसको सप्रेस कर देती है, डाउन कर देती है। और कुछ होती है हार्मोन रिलीजिंग, जिसका एग्जाम्पल है प्रोजेस्टासर्ट और एल एन जी ट्वेंटी। इनका काम है make uterus unsuitable for implantation, मतलब कि यूट्रस को इम्प्लांटेशन के लिए अनसूटेबल बनाना। इम्प्लांटेशन नहीं होगा तो हमारा बेबी जो भी एम्ब्रियो मतलब उसका डेवलपमेंट नहीं हो पाएगा आगे, और जैसे बेबी का बर्थ नहीं हो पाएगा, मतलब हम ये जो भी फर्टिलाइजेशन में जो प्रोसेस है ये प्रोसेस मतलब जो भी इम्प्लांटेशन प्रोसेस अफेक्ट हो जाएगी। क्लियर हुआ? तो ये इसको बोलते हैं एक तरह से मोस्ट वाइडली एक्सेप्टेड मेथड है आईयूडीज, बहुत इंपॉर्टेंट। इसके बाद में कुछ हम देखते हैं अब हम पढ़ते हैं ओरल पिल्स। ओरल पिल्स क्या होती है? एस्ट्रोजन प्लस प्रोजेस्टेरोन का कॉम्बिनेशन है और ये सिंगल प्रोजेस्टेरोन की भी हो सकती है। ये एक टेबलेट है जो इनहिबिट करती है ओव्यूलेशन और इम्प्लांटेशन को, और after the cervical mucus quality, मतलब जो सर्विक्स का म्यूकस होता है उसकी क्वालिटी को चेंज करती है, जिससे क्या होता है रिटार्ड स्पर्म एंट्री, मतलब कि स्पर्म की एंट्री रिटार्ड हो जाती है। क्लियर। इसके बाद सहेली, सहेली वंस ए वीक पिल है, मतलब सप्ताह में एक बार ली जाती है और ये एक तरह से हम कह सकते हैं नॉन स्टीरोइडल पिल्स है, जिसका C D R I, C D R I मतलब सेंट्रल ड्रग रिसर्च इंस्टीट्यूट जो लखनऊ में है, यहाँ पर इस सहेली का फॉर्मेशन हुआ था। जिसके बाद नेक्स्ट टॉपिक हम पढ़ते हैं इंजेक्शन और इम्प्लांटेशन। ये भी एक progesterone plus progesterone plus estrogen का कॉम्बिनेशन बोल सकते हैं और ये एक तरह से अंडर स्किन, मतलब कि भुजा जो अपनी होती है उसके जस्ट नीचे वहाँ पे इस पिल्स का यूज लिया जाता है इंजेक्शन के थ्रू। और अगली जो हम पढ़ते हैं administration of progesterone plus estrogen progesterone, ये एक तरह से within seventy two hours of coitus के दौरान इमरजेंसी केस के अंदर ली जाती है। इस पिल्स का नाम है मिफेप्रिस्टोन are you four eight six, जो ये इसको यूज लिया जाता है इमरजेंसी केस के अंदर, जो रेपिस्ट केस होते हैं उसके अंदर जल्दी जल्दी इसको यूज लिया जाता है। और एक होती है सर्जिकल मेथड। सर्जिकल मेथड के अंदर हम पढ़ते हैं ट्यूबेक्टोमी और वासक्टोमी। ट्यूबेक्टोमी का नाम से ही पता लग रहा है कि इसके अंदर एक ट्यूब होती है, जो इस जो ट्यूब का नाम है फेलोपियन ट्यूब, इसको रिमूव किया जाता है और उसको धागे से बांध दिया जाता है, उसको बोलते हैं टाइड अप। और एक वासक्टोमी, नाम से ही पता लग रहा है, इस बी मतलब हम याद करने का जो तरीका है इसको अपने हिसाब से देख लीजिए कि बी, बी से बासा डिफरेंस, बी से बासा डिफरेंस को कट आउट कर देते हैं स्मॉल पार्ट को और इसको फिर टाइड अप कर देते हैं और इस तरीके से हम इस सर्जिकल मेथड का कंट्रासेप्शन के रूप में यूज लेते हैं। इसके बाद हम जो नेक्स्ट पढ़ते हैं सर्जिकल मेथड के बाद में कुछ एमटीपी वगैरह होती है। एक टॉपिक एमटीपी, ये एक तरह से क्या होती है, मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी। इसके अंदर ये इंडिया में लीगलाइज हुई थी नाइनटीन सेवेंटी वन, उन्नीस सौ इकहत्तर के अंदर, और ये एक तरह से सेफ होती है फर्स्ट ड्यूरिंग फर्स्ट ट्राइमेस्टर, मतलब कि बारह वीक्स फर्स्ट ट्राइमेस्टर, मतलब कि हम एक मंथ में चार वीक्स तो थ्री मंथ तक एक तरह से सेफ हो सकती है।
आजकल इंडिया में 45 से 50 मिलियन एमटीपीज कम से कम हो चुकी है और 2017 में इसको अमेंडमेंट्स जो गवर्नमेंट्स ने लागू, एक तरह से इसका अमेंडमेंट्स लागू हुआ है, जो लेटेस्ट NCERT के अंदर दिया गया है कि 2017 के अंदर अमेंडमेंट्स ऑफ एमटीपी ये क्रिएट हुआ है। इसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक है एसटीडीज, जो एसटीडी मतलब सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज। इसके अंदर हम बहुत ही अच्छा कंसेप्ट है कि कुछ बैक्टीरिया की है, कुछ प्रोटोजोन्स, कुछ वायरस, मैंने बना दी इसको कैटेगरी वाइज कैटेगराइज करके जो NCERT के अंदर मिक्स में दी हुई है। इस बैक्टीरिया के अंदर जो गोनोरिया, सिफिलिस और क्लेमाइडियासिस, ये तीनों बैक्टीरिया से होने वाली डिजीज हैं। और जिसके बाद वायरस के अंदर जेनाइटल हर्पीज और जेनाइटल वार्ट्स और एड्स और हेपेटाइटिस बी, ये सब चारों वायरस की डिजीज हैं। इसके बाद जो ट्राइकोमोनाइसिस है ये प्रोटोजन्स डिजीज के अंदर आती है। और एक लाइन जो पूछी जाती है एग्जाम में कि जो नॉन क्यूरेबल मतलब कि जो जिसको हम परमानेंटली क्योर नहीं कर सकते, उन जो बीमारियों के नाम है एचआईवी, जिससे एड्स और जिसके बाद में हेपेटाइटिस भी, जो एक तरह से हेपेटाइटिस के लिए, और हर्पीज, ये तीनों एक तरह से याद रखना कि ये हर्पीज मतलब जेनाइटल हर्पीज, ये तीनों के लिए मैंने ट्रिक बना रखी है ट्रिपल एच करके, जो नॉन क्यूरेबल होती है। एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ, एच से एच आई वी जो एड्स के लिए रिस्पॉन्सिबल, हेपेटाइटिस बी और एक जेनाइटल हर्पीज, जो ये तीनों डिजीज क्या होती है, नॉन क्यूरेबल होती है। ये क्वेश्चन आता है एग्जाम में। इसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक हम पढ़ेंगे इनफर्टिलिटी, मतलब कि एक तरह से कि कुछ प्रॉब्लम होती है बर्थ को लेके, इस केस को ही हम देखते हैं कि उनको ठीक कैसे किया जाता है। इसके अंदर हम देखते हैं, इसके अंदर हम देखते हैं कि इनफर्टिलिटी मतलब कि असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी, इसके अंदर, इस टेक्नोलॉजी के अंदर इन विट्रो और इन वीवो दो टेक्निक का काम लिया गया है। इन विट्रो का मतलब होता है कि इन आउटसाइड बॉडी, एक तरह से ट्यूब के अंदर ही हम उसका जाइगोट वगैरह जो भी फॉर्मेशन फर्टिलाइजेशन करवा देते हैं, जबकि इन वीवो का मतलब होता है कि इन साइड बॉडी के अंदर। देखते हैं, इससे हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आता है कि क्वेश्चन क्या पूछे जाते हैं, वो एकदम से क्लियर कंसेप्ट करेगा। इसमें देखते हैं कि इन विट्रो, इसके अंदर नाम से ही पता लग रहा है कि फर्टिलाइजेशन मैंने लिख रखा है कि आउटसाइड बॉडी होता है, मतलब टेस्ट ट्यूब के अंदर हम फर्टिलाइजेशन करा देते हैं और फिर इस फर्टिलाइजेशन के बाद जो एम्ब्रियो को ट्रांसफ़र किया जाता है इस टेस्ट ट्यूब बेबी, एक तरह से हम इस एम्ब्रियो को क्या बोलते हैं, टेस्ट ट्यूब बेबी, जो एक तरह से क्या होता है इस प्रोसेस में क्या होता है, जिप्ट और आईयूटी, टेस्ट ट्यूब बेबी, एक तरह से इन दो प्रोसेस में जैसे बताया गया है कि इन विट्रो में दो प्रोसेस काउंट की गई है, जिप्ट और आईयूटी।
इस प्रोसेस को देखते हैं जिप्ट और आईयूटी का मतलब कि जो फर्टिलाइजेशन हुआ, जो जाइगोट बना, जाइगोट के अंदर जो एट सेल मोरुला स्टेज होती है, मोरुला में कन्वर्ट होता है, जो ये रीच का जिसको मतलब हम पहुंचाते हैं फेलोपियन ट्यूब के अंदर। मतलब कि जो जाइगोट की एट जो कन्वर्ट होता है मोरुला स्टेज के अंदर, उसके अंदर एट से एट सेल होती है, मोरुला को एट सेल बोलते हैं, उसके अंदर डिवाइडेशन होता है, ये पहुंचाते हैं हम फेलोपियन ट्यूब के अंदर। और जबकि सिक्सटीन्थ स्टेज होती है ना जाइगोट की, इसको बोलते हैं आईयूटी, इंट्रा यूट्राइन ट्रांसफर, इसको बोलते हैं एक तरह से जो यूट्रस के अंदर मतलब कि अपन डालते हैं यूट्रस के अंदर। क्लियर हो गया। कहने का मतलब इन विट्रो के अंदर दो टेक्निक है, जिप्ट और आईयूटी। जिप्ट का मतलब एट सेल जो मोरुला स्टेज होती है उसको फेलोपियन ट्यूब के अंदर रीच पहुंचाया जाता है, और जबकि आईयूटी इंट्रा यूट्राइन ट्रांसफर जिसमें सिक्सटीन्थ एज स्टेज को यूट्रस के अंदर इम्प्लांट कर दिया जाता है। और एक होता है आईसीएसआई, ये भी इनविट्रो के अंदर ही आता है। आईसीएसआई का मतलब एजोस्पर्मिया कंडीशन, मतलब कि लो स्पर्म काउंट, मतलब इनकेपेबल होता है फर्टिलाइजेशन करने के लिए, तो उसके लिए आईसीएसआई। क्लियर हो गया। Intracytoplasmic sperm injection, intra uterine transfer, zygote intrafallopian transfer, एकदम क्लियर। जिसके बाद इन वीवो, इन वीवो में फर्टिलाइजेशन इनसाइड बॉडी, फर्टिलाइजेशन अंदर की तरफ होता है, जिसके अंदर दो कंडीशन मैंने डिवाइड कर दी। इसमें एक में तो होता है मेल गेमीट ट्रांसफर और एक होता है female gamete transfer. Clear. Male gamete transfer का मतलब कि मेल गेमीट की कमी, तो इसके अंदर आर्टिफिशियल इंसेमिनेट कराते हैं जो वेजाइना तक एक तरह से, मतलब आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन का मतलब स्पर्म को आर्टिफिशियली इंसेमिनेट कराते हैं वेजाइना के अंदर, और इंट्रा यूट्राइन इंसेमिनेशन का मतलब उसी स्पर्म को कहाँ तक पहुँचाते हैं, यूट्रस तक। क्लियर हो गया। तो दोनों टेक्निक्स क्लियर हो गई। इसके बाद में फीमेल गेमीट ट्रांसफर, एक और ये भी प्रोसेस इसके अंदर ही आती है। फीमेल गेमीट ट्रांसफर मतलब जिप्ट, जाइगोट इंट्राफेलोपियन ट्रांसफर, मतलब कि नाम से zygote sorry gamete intrafallopian transfer, मतलब कि गेमीट को, गेमीट एक तरह से ओवम को रीच कर दिया जाता है, ओवम को पहुंचाया जाता है फेलोपियन ट्यूब के अंदर, ताकि ये, ये फर्टिलाइजेशन इनसाइड द बॉडी हो सके। तो मुझे जहाँ तक उम्मीद है ये समझ में आ गया होगा। एक बार और फिर से क्लियर कर देता हूँ। इन विट्रो के अंदर जिप्ट, आईयूटी और आईसीएसआई, इन वीवो के अंदर आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन और इंट्रा यूट्राइन इंसेमिनेशन और जिप्ट, ये तीनों तो इन वीवो के अंदर और बाकी के ये तीनों इन विट्रो के अंदर। इस तरीके से हम चैप्टर की एंडिंग करते हैं। और आप बताएं कि चैप्टर कैसा रहा और कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट में, डिस्क्रिप्शन कमेंट में आप कमेंट करें और लाइक करें सेशन को, ताकि मुझे आपका एक लाइक और ये एक कमेंट, ये सब मुझे नेक्स्ट सेशन बनाने के लिए जो भी मोटिवेट करता है। Thank you for watching this video.